हेलो फ्रेंड, नमस्कार, कैसे हैं आप? आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आप रेगुलर घर की चीज़ों से कैसे अपनी स्किन को ब्राइट करें, लाइट करें और ग्लोइंग बनाएं। तो ये मैं बताने जा रही हूँ। ये बहुत ही इजी है, आप इसको आसानी से घर पे दिन में एक या बार या दो बार कैसे भी कर सकते हैं और अपनी स्किन को बहुत ही ब्राइट, लाइट एंड टाइटनिंग बना सकते हैं। और अगर आप इसको वीक में दो या तीन बार यूज करेंगे तो आपकी स्किन बहुत ही अच्छी हो जाएगी। मैं जो बताने जा रही हूँ ये मेरे पास वाओ को aloe vera जेल है। आप चाहे तो आप पतंजलि का भी ले सकते हैं, अगर आपके पास वो नहीं है तो वो ले सकते हैं। मैं अक्सर यही यूज करती हूँ क्योंकि मुझे ये सबसे ज़्यादा प्योर लगता है, क्योंकि ये 99% प्योर है और बिल्कुल जैसे नेचुरल aloe vera जेल निकलता है वैसा ही ये निकलता है, इसीलिए मैं इसको प्रेफरेंस कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, वाइटनिंग लाइटनिंग में aloe vera जेल का बहुत बड़ा बहुत बड़ा इंग्रेडिएंट्स हैं aloe vera जेल यूज़ करने के लिए, अपनी स्किन को ब्राइटनिंग एंड लाइटनिंग बनाने के लिए। तो सबसे पहले मैं यूज़ करूँगी ये नींबू, और नींबू में जितना आप चाहो, थोड़ा ज़्यादा कम, ये ये आप बहुत ही इजी रेमेडी है, इसको ऐसे सेटल कर लीजिए। ये मैंने सेटल कर लिया और इसमें मैंने ये शुगर है, ये aloe vera जेल स्किन को लाइटनिंग, शाइनिंग एंड ग्लोइंग बनाता है। और लेमन आपके स्किन में जितने भी बैक्टीरियाज एंड ऑल होते हैं उनको ख़त्म करता है, ब्लेमिशिंग्स को ख़त्म करता है। और ये तीसरा है मेरे पास शुगर, चीनी, ये आपका स्क्रब की तरह काम करता है। अगर आप ये यूज़ करते हैं ये बहुत ही अच्छा है। बस आपको कुछ नहीं करना, एक aloe vera जेल लेना है। अगर आपके पास घर का है तो वो ले लीजिए, अदरवाइज पतंजलि का ले लीजिए, ये ले लीजिए। मैं इसे यूज़ करती हूँ, ये मुझे बहुत ही इफेक्टिव लगता है। मैंने ये स्किन में यूज़ करके देखा है, मैं कंटिन्यूसली दो तीन महीने से भी मुझे बहुत ही फर्क पड़ा है। तो आप ये चाहे ये ले सकते हैं, ये तीन सौ रुपये का मिलता है नायका से और ढाई सौ रुपये का मिलता है अमेज़न से, तो आप ये भी ले सकते हैं। दूसरा आप शुगर ले सकते हैं, आप चाहें तो फर्स्ट लेयर आप ऐसे कर सकते हैं, ऐसे first layer aloe vera gel with नींबू का कर सकते हैं। ये जब आपका फर्स्ट लेयर हो जाए aloe vera जेल विद नींबू का, तो पाँच मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दें, ऐसे करके पांच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। Then उसके बाद जब आपका हाथ पांच मिनट में ये ऑब्जर्व कर ले, तो मैं तो हाथ पे करके दिखा रही हूँ, आप ये जिनके ब्लेमिशिंग्स, काले दाग धब्बे एंड झाइयां हों, वो उनके लिए बहुत ही इफेक्टिव है और बहुत कारगर है। तो और then फिर आप ये शुगर में ले लीजिए, इसमें शुगर लगा लीजिए ऐसे करके, और ये स्क्रबिंग का काम करता है। जब पांच मिनट में ये स्किन ऑब्जर्व कर ले आपके aloe vera जेल को, then नींबू को ऐसे शुगर में लगा के then आप ये ऐसे यूज कर सकते हैं।
इससे आपके बैक्टीरिया, वायरस जितने भी हैं, डेड स्किन्स हैं, वो सब निकलती हैं। शुगर एंटीबैक्टीरियल्स है, ये आपकी स्किन को लाइटनिंग एंड ब्राइटनिंग में बहुत ही कारगर है, तो आप इसे यूज करिए। अगर ये वीक में आप 2 या 3 बार करते हैं तो आपकी स्किन लाइटनिंग होती है, ब्राइटनिंग होती है और डेड सेल्स मरती हैं और आप डे बाय डे आपकी त्वचा में निखार आने लगता है। तो ये बहुत कारगर नुस्खा है। अगर आप ये वीक में 2 या 3 बार करेंगे तो ये बहुत ही अच्छा रहेगा आपके लिए। तो फ्रेंड्स, मैं चाहती हूँ कि आप ये करिए। और दूसरी बात, जब आपने ये 5 मिनट तक करिए, हल्के हल्के हाथ से, ज़्यादा टाइट नहीं, क्योंकि टाइट करोगे तो शुगर एकदम स्किन को कट कर देता है। नींबू के साथ है तो और ज़्यादा इफेक्टिव होता है। कुछ लोगों की सेंसिटिव स्किन होती है तो उन्हें ज़्यादा रब नहीं करना चाहिए। और आप चाहो तो इसे सर्कुलर फॉर्म में ऐसे ऐसे ऐसे, देन ऐसे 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 इसको कर सकते हैं। तो एक बार लें, फिर 5 मिनट तक छोड़ दें, फिर 5 मिनट लें। अगर ज़्यादा टाइम नहीं है तो सैटरडे संडे में आप कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा नुस्खा है आपकी स्किन को लाइटनिंग एंड ब्राइटनिंग करने के लिए। तो ये मेरा हाथ है एक जिसमें मैंने अभी काम किया, ये दूसरा हाथ है जिसमें मैंने नहीं किया है। अगर आपको इसको 5 मिनट बाद धो के देखेंगे, 5 या 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए और देन धो के दीजिए। अगर ये फेस पे करते हैं, जिन लोगों के ब्लेमिशिंग्स हैं, झाइयां हैं, दाग धब्बे हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा है। आप करके देखिए, ये बहुत ही इजी है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो लाइक पसंद आई हो तो प्लीज लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much guys, bye.